हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sanscari sumit. फाइनली अपने सामने आ चुकी है kiacarnival 2024 limousine plus। और सिर्फ ऐसे ही सामने नहीं आई भाई, अपने क्लासिक किया हल्द्वानी पे आ गई है और सेम एक यही black कलर की गाड़ी कल को डिलीवर भी हो चुकी है। जैसे ये गाड़ी लॉन्च हुई तिरसठ लाख नब्बे हजार रुपए कीमत पे लोगों ने कहा भाई बहुत महंगी हो गई, अब इसे इस कीमत पे कौन लेगा। लेकिन जब देखने को मिली, जिसको डिलीवरी हुई है ना, उस बायर ने कहा मुझे जल्दी से जल्दी चाहिए। और ये जो पर्टिकुलर अपने सामने खड़ी है black कलर की, ये भी डिलीवरी के लिए रेडी है। भाई लोगों को गलत साबित कर देता है जो बायर होता है, रीजन उसे पसंद किस लेवल पे आ रही है वो। और ये वाकई में पसंद आने वाली चीज बन रही है क्योंकि मैं इसके इस समय सामने खड़ा हूँ, स्पेशली इस black कलर में। इसकी चौड़ाई इतनी है भाई, ह्यूज लग रही है ये गाड़ी। चौड़ाई है इसकी मोटा मोटा दो metre, one double nine five M M की। और जो इसकी ग्रिल देख रहे हो आप, इतनी चौड़ी ग्रिल है कि नॉर्मल जो हैचबैक्स हैं उनको तो इस ग्रिल में ही संभाल है, बहुत चौड़ाई है ग्रिल की। देखो डोमिनेट कर रहा है इसका फ्रंट फेस है टाइगर नोज ग्रिल में। बात करें यहाँ की तो आपको ये जो आइस क्यूब है ये दिखते थे यहाँ पर, पहले फॉग लैम्प में यूज करती थी किया, इसमें सेल्टॉस वगैरह में देखते थे, लेकिन अब ये बड़े बड़े आइस क्यूब शेप आ चुके हैं अपने प्योर हेडलैम्प में, एलईडी ही है बिल्कुल। और उसके साथ साथ आप देखो कितना अंदर रिफ्लेक्शन दे रखा है ग्लॉसी black का, कि यही रिफ्लेक्ट होके यहाँ पर पूरा बड़ा वाइड स्प्रेड करती है। बाकी आप देखोगे तो आपको जगह जगह साइड में भी मिल रहा है आपको सेंसर, साथ में फ्रंट में भी सेंसर मिल जाता है। उसके साथ नीचे आप देखो बहुत ही प्रीमियम फिनिश के साथ यहाँ पर बिल्कुल ग्लॉसी मेटल जैसा फील आ रहा है। ठीक, यहाँ पर आपको फॉग लैंप और उसके साथ साथ ये हो गया अपना नीचे रडार, रडार के साथ ऊपर कैमरा भी है क्योंकि अब इसमें एडास आ चुका है ऑब्वियसली। और उसके साथ साथ हो गया यहाँ पर ये कैमरा। ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें एक ही फ्रेम में देखने को मिल रही हैं और जो इसका फ्रंट फेसिया है वो वाकई में अपीलिंग लग रहा है। आ जाते हैं अब कहाँ साइड प्रोफाइल पर, लेकिन अभी तक मैंने इसकी आपको एक शोरूम कीमत बताई है ना, अब इसकी ऑन रोड भी ले लो। ऑन रोड हमारे यहाँ उत्तराखंड में ये पड़ रही है क्लासिक किया पे हल्द्वानी में मोटा मोटा चौहत्तर लाख पचास हज़ार रुपए की, लगभग लगभग पिछहत्तर लाख ही पकड़ के ले लो। अब आ जाओ साइड प्रोफाइल पर, तो जिस तरह से ये चौड़ी है उसी तरह से भाई अल्टीमेटली लंबी है। लंबा इसकी पाँच मीटर से ऊपर है, five one double five M M की, इक्यावन सौ पचपन एम एम की इसकी पूरी की पूरी लेंथ मिलती है। बाकी बात करें यहाँ की तो आपको मिल जाते हैं 18 इंच के व्हील्स। अब कई लोगों ने कहा कि भाई यहाँ पर भी 19 इंच के देते हैं, लेकिन 19 इंच होने पर इसकी जो साइड वॉल है वो और पतली हो जाती, जिसकी वजह से इंडियन कंडीशन जैसे कहीं भी गड्ढा आ जाता ना, वहाँ पर थोड़ा टायर कटने की दिक्कत आ सकती थी। लेकिन अच्छी चीज़ है 18 इंच रखा, साइड वॉल अच्छी है जो इंडियन कंडीशन के लिए बेटर है। दो सौ पैंतीस साठ आर अट्ठारह और भाई क्रॉस कॉन्टैक्ट दे रखा है कॉन्टिनेंटल का प्रीमियम टायर। बाकी डिस्क ब्रेक आपको चारों व्हील्स में मिल जाती है। उसके साथ साथ लंबाई तो बता ही दी, अब बात कर लो व्हील बेस की। व्हील बेस ही अंदर आपको स्पेस देता है। व्हील बेस इसका है लगभग लगभग तीन हज़ार नब्बे एम एम का। भाई तीन हज़ार नब्बे आप समझ लो पूरी की पूरी नैनो संभालेगा ये पूरा व्हील बेस, इतना ही लंबा है क्योंकि अंदर स्पेस ही बहुत है। और उसके साथ ग्राउंड क्लियरेंस देखोगे वो मिल जाता है आपको वन एट्टी एम एम का।
कहीं ना कहीं देखने में आपको ऐसा लग रहा है ये व्हाइट कलर के पिलर दिख रहे हैं, लेकिन नहीं, ये व्हाइट कलर के पिलर नहीं है, रैप है, क्योंकि प्रीमियम ग्लॉसी फील है अंदर। मैं छुटाऊंगा नहीं भाई, ज़बरदस्ती चीज़ है ये, जिसके लिए है उसके लिए स्पेशली बाहर से आई है यार, इंपोर्ट ही हो रही है ना गाड़ी, तो इतनी सजा के बिल्कुल सेफ करके दी हुई है। बाकी उसके अलावा बात करें यहाँ पर मिरर की, तो ये भी आम मिरर नहीं है, कैमरा आपको क्योंकि 360 है तो यहाँ पर भी मिल जाता है, आगे के साथ साथ इंडिकेटर दिख ही रहा है, और साथ में आपको यहाँ पर ब्लाइंड स्पॉट मिरर भी मिल जाता है, इंडिकेशन दिख रहा है बिल्कुल। अब केवल अडास मैंने दिखाया था तो अडास के ही है, छोटे छोटे फीचर हैं, टोटल ऑटोनोमस इसमें तेईस फीचर मिल जाते हैं, अडास लेवल टू मिल रहा है आपको। ये बड़े बड़े विंडो एरिया दिख रहे हैं, उसके साथ साथ नीचे भी आपको वही प्रीमियम सी मेटल जैसी सिल्वर फिनिश मिल रही है, साथ में यहाँ पर भी आपको, और कई सारे तो बटन ही बटन है इसमें। अभी तो मज़ा सबसे ज़्यादा आता है जब बटन दबाते ही डोर खुलता है अपने आप से। बाकी ऊपर हो गई अपनी रूफ रेल, अभी आऊँगा अंदर भी, क्योंकि अंदर जाते ही जो प्रीमियमनेस का टच है ना, जो बाहर दिख रहा है, वो नेक्स्ट लेवल हो जाता है। चलो आ जाएं आप कहाँ, रियर की तरफ। रियर मिल रही है आपको कुछ ये वही डिज़ाइन फिलोसफी है जैसे आपको सेल्टॉस में या फिर सोनेट में दिख रही है। यहाँ पर पूरी की पूरी जलती हुई लैंप है, बाकी जैसे ही ब्रेक दबेगी तो ये तेजी से जलती है। और ये हो गया यहाँ पर इंडिकेटर, रिवर्स लैंप अपना हो गया है ए ये रहा, ठीक है। और उसके साथ साथ बात करें एक दो तीन चार, चार पॉइंट है रिवर्स पार्किंग सेंसर, कैमरा हो गया यहाँ पर। और आप देखोगे कहीं भी आपको इसमें वाइपर नहीं दिख रहा, लेकिन वाइपर का निशान जरूर दिख रहा है, तो वाइपर यहाँ पर छुपा के दे दिया गया है ऊपर, बहुत ही एस्थेटिक लुक के लिए। बाकी उसके अलावा पूरा का पूरा आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप देखो कहाँ दिख रहा है ये, देखो कितना प्रीमियम है, बिल्कुल आपको वैसे देखने पता नहीं लगेगा, लगेगा स्पॉइलर है, लेकिन भाई ये है हाई माउंट स्टॉप लैंप जबरदस्त। और ऊपर हो गया शार्क फिन एंटीना। ओवरऑल ये है पूरी की पूरी प्रोफाइल। उसके साथ साथ यहाँ पर भी आप देखो यही रैप दे रखा है, ये पूरी जो बॉडी लाइन है यहाँ से यहाँ तक इस तरह से देखो, इस पे भी आपको पूरे जो प्रिज्मेटिक टाइप का ना डिज़ाइन दिया हुआ है, थ्री डी इफेक्ट दिया हुआ है, और वही यहाँ से होते हुए पीछे की तरफ चला जाता है। तो ये है पूरी बाहर बाहर से लगभग लगभग। और फ्यूल टैंक, हाँ फ्यूल टैंक यहाँ पर आ गया। अब कैपेसिटी इसकी कितनी है, तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें वो मिल जाती है इसमें आपको बहत्तर लीटर की, 72 लीटर्स की, क्योंकि भाई ये हाईवे के लिए फैमिली की कार है, एक बार इसमें बैठ जाओ और बस इसे चलाए रहो, फिर सोचो मत हम कितने लंबे सफ़र पे जा रहे हैं, इसीलिए सबसे बड़ा टैंक दिया बहत्तर लीटर का। चलो भाई बाहर से करते हैं पूरी। फिलहाल यहाँ तो अलग टाइप की इसमें ग्लॉस है और बाकी इसमें तो बिल्कुल मिरर इफेक्ट है, ये देखो। बाकी दोबारा से बता देता हूँ, ये है अपनी newly launch Kia Carnival limousine plus, और black कलर में तो क्या चीज़ लग रही है। तिरसठ लाख नब्बे हज़ार रुपए है इसकी एक्स शोरूम कीमत। और क्लासिक किया शोरूम पे हल्द्वानी में यहाँ पर ही आपको पड़ रही है लगभग चौहत्तर लाख पचास हज़ार रुपए की ऑन रोड। अब क्या करें, आप दिखाते हैं चाबी, क्योंकि चाबी भी बहुत खास है, देखते ही दिल ललचा जाने वाली चीज़ है। ये आप ये देखो, इसको बाहर निकाल के दिखाता हूँ मैं।
ये जब इसको छूते हैं ना भाई, इसमें अलग ही ग्रिप ग्रिप टाइप का है, मतलब रबराइज सा फील है। और आप ये देख रहे हो किया, ये किया लोगो जलता है अंदर, जलता कैसे है? लाइट से जलती है इसमें। ये देखो कितने ही बटन है, लॉक अनलॉक, साथ में इसे होल्ड करके रखोगे पीछे जो डिक्की है, बूट है, वो खुल जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो भी इलेक्ट्रिक है टेल गेट, वो ओपन हो जाएगा। बाकी यहाँ भी बटन है, बटन इसको होल्ड करके रखो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। बाकी दोनों साइड लेफ्ट और राइट के जो बड़े डोर्स हैं अपने, वो खुल जाएंगे। भाई सेलिब्रिटीज मस्त, बटन दबा के रखेगा ड्राइवर, ऑटोमेटिकली डोर खुल जाएंगे, अंदर बैठेगा ड्राइवर ही डोर बंद कर लेगा। ओहो क्या प्रीमियम फील है। चलो पहले एक बार मैं इसको लॉक करता हूँ। ये हो गई लॉक, मिरर हो गए अपने फोल्ड, उसके साथ यहाँ से ये हो गई अपनी अनलॉक, मिरर हो गए अपने अनफोल्ड। साथ में इसको दबा के रखेंगे अपने, तो ये देखो प्रेस करके रखा और ये यहाँ पर अपना जो बूट लिड है वो ओपन हो चुका है। इसकी भी हाइट को आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, कहाँ तक खुलेगा अपनी हाइट के हिसाब से, क्योंकि बहुत ऊंचा जा रहा है ये। और उसके लिए यहाँ पर आपको बटन्स दिए हुए हैं, ये देखो यहाँ पर ही, ठीक है। बाकी इसको यहाँ से दबा के रखेंगे तो ये बंद भी हो जाएगा। ये बीप आ गई, बीप करते हुए हो गया। बाकी अब आ जाते हैं इन बटन्स पे, ये तो अपने स्टार्ट करने वाला है, वो अभी नहीं कर रहा मैं फिलहाल। ये देखो ए, ये हो गया अपना, हाँ गाड़ी की पोजीशन भी दी हुई है, ये देखो ये वाला है अपने साइड वाला, ए इसको मैंने दबा के रखा और ये देखो ये ऐसी गाड़ी है भाई, इसमें कितने भी आप बार बार बटन दबा दो ये हैंग नहीं होते सिस्टम इसके। ये इसमें खासियत है, क्योंकि पिछली जनरेशन में भी ये करके देख चुका हूँ मैं, बार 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 दबा के मैंने कहा ट्रायल तो लूँ। ये आजकल की कुछ गाड़ियां हैं जिनमें भाई हैंग हो जाता है सिस्टम, ओवर कमांड हो जाती है ना, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। देखो क्या मस्त लग रहा है ना interior. चलो आते हैं अभी वहाँ पर भी, इसको दोबारा से दबा के रखते हैं और ये हो जाएगा अपना बंद। वाह जी वाह, बहुत सारे तरीके हैं डोर को खोलने के बंद करने। मैंने पिछली जनरेशन वाली जब थी उसमें एक शॉर्ट भी बनाया था, बहुत तरीके हैं। चलो अंदर आ जाता है फिलहाल, इसको एक बार यहाँ से खोलते हैं। अंदर खोलते ही आपको पता लगेगा कि भाई क्या ही चीज़ है। interior इस कलर के साथ black के कॉम्बिनेशन में अच्छा लग सकता है, तो बिल्कुल अच्छा लग सकता है। कितना ज़्यादा मतलब ये आप देख रहे हो बहुत ही वाइब्रेंट सा फील दे रहा है, है ना। और प्रीमियमनेस तो है ही। चलो इसको एक बार रख देते हैं यहाँ पर। अब आ जाओ सारे के सारे बटन्स पे, छोटी छोटी चीज़ आप देखो, प्रीमियमनेस आपको वहाँ फील हो जाएगी। चाहे लीवर को आप देखो, उसके साथ साथ ये भी यहाँ रैप लगा हुआ है, पूरा ग्लॉसी black है, ये देखो ये रैप है। उसके साथ ये ये एम्बिएंट लाइटिंग का ही हिस्सा है, पूरा का पूरा जलता है। बाकी चारों के चारों पावर विंडो हैं और चारों अपनी ऑटो जो वन टच में ही ऑटो अप ऑटो डाउन है। बाकी उसके अलावा यहाँ हो गया अपना सेंटर लॉक करने के लिए, इसके साथ मिरर को एडजस्ट करने के लिए, और ये हो गया अपना मिरर फोल्ड करने के लिए, ठीक है। बाकी ये देख रहे हो ये क्या है, ये अपना सेट करने का है। दो दो मेमोरी फंक्शन दिए हुए हैं अपने सीट के। अब क्यों दिए हैं, क्योंकि सीट ही हमारी इतनी ज़्यादा फीचर वाली दी हुई है। अब आप सबसे पहले इसमें देखो छः छः दिख रहे हैं तो बिल्कुल वेंटिलेशन है। अब आप कहोगे वेंटिलेशन तो बहुत सी गाड़ियों में आ रहा है, तो इसमें वेंटिलेशन के साथ हीटिंग भी है, बिल्कुल दोनों ऑप्शन है। ओके रिपोर्ट। और आप देखो सब कुछ कोरियन लैंग्वेज में लिखा हुआ है <laughs> है ना, तो भाई बिल्कुल इंपोर्ट ही हो रही है ये। उसके साथ साथ अगर आप इसके एडजस्टमेंट की बात करोगे तो इसमें ट्वेल्व वे एडजस्टमेंट दिया हुआ है, बारह तरीके हैं एडजस्ट करने के, और सिर्फ चार एडजस्टमेंट तो अपने लंबर सपोर्ट के ही हैं। कोई भी शेप ऑफ बॉडी की वो ये सोक कर लेगी, बिल्कुल उसी हिसाब से बन जाएगी। बाकी अगर एयरबैग की बात करें टोटल इसमें, तो टोटल एयरबैग मिलते हैं इसमें आठ। और बाकी हाँ फिजिकल बटन्स भी इसमें आपको दिए हुए हैं, इससे भी आप एडजस्ट करोगे ही करोगे। और इसमें वेलकम सीट का भी ऑप्शन है, मतलब जैसे ही आप डोर बंद करोगे सीट अपने आप आगे आ जाएगी, और जैसे ही डोर खोलोगे सीट पीछे चले जाएगी, आपको ज़्यादा स्पेस देने के लिए। ठीक है, आप क्या करें, आप जरा इसमें चढ़ लेते हैं। सीट की चौड़ाई, अंडर थाई सपोर्ट, ये तो कहना ही क्या, <laughs> ये तो नेक्स्ट लेवल है। ये लो जी, ये है पूरा का पूरा interior. जैसे ही मैं इसमें बैठा हूँ मुझे ये फील हो रहा है कि मैं काफ़ी ऊंचाई पे बैठा हूँ। स्टिल मेरे जो पैर हैं वो काफ़ी नीचे हैं, क्योंकि जो ये इसका डैशबोर्ड एरिया है ना, ये काफ़ी नीचा है। आपको आम गाड़ियों से काफ़ी नीचा लगेगा और सीट्स काफ़ी ऊंची, जिसकी वजह से बहुत तगड़ी कमांडिंग पोजीशन मिल रही है हमें। ये देखो, बहुत वाकई में बहुत आप हाइट पे बैठ रहे हो। हालांकि इसे नीचा भी कर सकता हूँ मैं, अपने हिसाब से नीचे जा सकती है, लेकिन स्टिल ऊंचाई पे रख के भी मज़ा आ रहा है। और यहाँ पर कहीं अड़ नहीं रहा, जबकि पेट बड़ा है भाई मेरा, फिर भी। अब ये दिख ही रहा है तो भाई स्टीयरिंग व्हील पर ही आ जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील पर देखते देखते मेरी नज़र पड़ी यहाँ पर विंडशील्ड पर। आप ये देखो, आपको जीरो लिखा हुआ दिख रहा है ये, तो भाई ये एच यू डी है। और ये एच यू डी भी कितनी है, ग्यारह इंच की। ये आप देखो भाई, हर चीज इसकी बड़ी है यार। अब स्टीयरिंग व्हील की बात हो रही थी तो लाओ स्टीयरिंग व्हील देख लो आप, पूरा का पूरा लेदर रैप है और बाकी प्रोटेक्शन तो आपको पूरी लगी मिल रही है। फोर स्पोक कंपनी इसको बोल रही है। ये दो हो गई और ये यहाँ दो हो गई, ये भी ग्लोसी black के साथ है। बाकी कंट्रोल्स आप देखो कितने हैं, क्योंकि इसमें तेईस ऑटोनोमस फीचर हैं अपने लेवल टू अडास के, तो वो भी आपको यहाँ पर कंट्रोल मिल जा रहे हैं। बाकी उसके अलावा क्रूज कंट्रोल तो है ही। इसमें क्लस्टर में आपको शफल करने के लिए भी ये दिया हुआ है, देखो ना, ये ये अडास की विंडो थी। बाकी ये हो गई ट्रिप की डिटेल्स सारी विंडो, और यूरिया वगैरह पड़ी रहा है इसमें, तो उसका स्केल हो गया, ये टीपीएमएस ये हो गया, बाकी ट्रिप डिटेल। और उसके अलावा ये हो गया अपना कंपास, और साथ में ये हो गया यहाँ पर अपना अडास की विंडो। जब चलेगी या जैसे लेंस आएंगी उसको पकड़ लेगी, तो सारी चीजें यहाँ पर आपको दिखती रहेंगी, ग्राफिकल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर हो गई अपनी वही नॉर्मल ही है म्यूजिक प्लेयर के लिए वॉइस कमांड, बाकी वॉल्यूम को ऊपर नीचे करने के लिए, मोड चेंज करने के लिए सारे बटन हो गए। हॉर्न, हॉर्न वही है पॉ वाला डुअल टोन में। उसके साथ साथ एडजस्टमेंट अगर देखें तो एडजस्टमेंट ठीक है और ठीक है, बड़ा स्मूथ सा टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक है।
साथ में हेडलैम्प देखोगे तो वो आपको मिल जा रहा है यहाँ पर ऑटोमेटिक, बिल्कुल उम्मीद थी। और यहाँ पर अपना वाइपर, ये भी ऑटोमेटिक आपको मिल जा रहा है, इसकी भी उम्मीद थी। और यहाँ पर आप देखो, जब मैंने आपको दिखाया तो यहाँ पर आपको पैडल शिफ्टर दिए हुए हैं, तो बिल्कुल भाई पैडल शिफ्टर भी इसमें मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है, टेंशन नहीं लेनी। सारे घोड़े कितने हैं वो अभी जब engine दिखाऊंगा तब आपको बताऊंगा। फिलहाल गियर्स कितने हैं इसके, गियर इसमें आपको आठ मिल जाते हैं, वो आपको पूरे आपके हाथों में मिल जाएंगे। आप प्लस माइनस करते हुए अपना आप चला सकते हो, ठीक। बाकी आपको स्क्रीन तो दिखाई दी, ये हो गई अपनी क्या पूरी स्पीड, यहाँ हो गया अपना टैको, थोड़ा सा रेव करते हैं इस तरह से। बाकी यहाँ पर हो गया रेंज, ये हो गया फ्यूल गेज, पार्क मोड, क्योंकि अभी पार्क मोड में है, बाकी कोई से भी मोड में होगी, गियर में होगी, वो यहाँ पर दिखा देगा। साथ में यहाँ पर हो गया अपना engine का टेम्परेचर और टोटल चलिए 27 किलोमीटर। ओवरऑल ये है पूरा का पूरा अपना क्लस्टर। और आ जाओगे यहाँ पर अगर, तो इसको लेटर करा हमने। और अच्छा पूरी अगर स्क्रीनों के साइज की बात करोगे ना आप, तो ये मिल रही है आपको सवा बारह, सवा बारह इंच की, बारह पॉइंट तीन, बारह पॉइंट तीन, अलग ही मतलब black, एक्चुअल में black दिख रहा है इसमें, देखो ज्यादा डिफरेंस है ही नहीं, बिल्कुल आप पता ही नहीं कर पाओगे कि स्क्रीन कहाँ खत्म हो रही है, कहाँ शुरू हो रही है, बिल्कुल बेजल लेस फील करा रही है, है ना। बाकी टच रेस्पॉन्स देखो, सारी की सारी सेटिंग्स आपको यहाँ दिख जाएगी। ये चीज़ें आप और भी वीडियोस में देख चुके हो, तो ज़्यादा मैं इसमें नहीं जाऊँगा क्योंकि आधा टाइम यही ले लेते, इतना सब कुछ डीप डाइव करने को हो जाता है इसमें। बाकी सीट्स अगर दिख रहा है तो सीट ही आपको दिखा दूँ। आपको बताया जैसे कि फर्स्ट रो तो है ही इसकी वेंटिलेटेड, रियर वाली जो मिडिल रो है ना वो भी पूरी राजा साहब वाली है, वो भी इसकी वेंटिलेटेड साथ में हीटेड ही है, वो आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। बाकी होम कर देते हैं, ये आपको होम दिख जाएगा। और अपना किया कनेक्ट वगैरह तो सब कुछ है ही इसमें, ठीक। बाकी उसके नीचे टिकटॉक टिकटॉक और साथ में पूरी की पूरी पट्टी, ये देख रहे हैं, ये यहाँ ये लाइटिंग दी हुई है, सिक्सटी फोर लाइट्स है, आप पूरा मूड वूड चेंज कर सकते हो। ये देख रहे हो, मस्त लग रहा है ना, पूरी हर जगह छोटी छोटी का, शाम होते तो और बढ़िया लगता है। उसके अलावा यहाँ पर आ जाते हैं, इतना बड़ा आपको यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिख रहा है, ये पूरा का पूरा टच है, सिर्फ दो ही फिजिकल बटन्स हैं। अब इसमें क्या क्या चीजें हैं, आप सबसे पहले देखो, यहाँ पर आपको ये टेम्परेचर कम ज्यादा करने का दिख रहा है, यहाँ भी टेम्परेचर कम ज्यादा, जनरली ये चीज दिख रही है जब डुअल जोन ऑटोमेटिक कंट्रोल होता है, अपना इधर वाला ड्राइवर साइड अलग कर ले, को ड्राइवर साइड अलग कर ले। लेकिन इसमें दिए हैं तीन, ये तो दो फ्रंट के लिए ही हो गए, रियर के लिए एक सेपरेट दिया हुआ है। राजा साहब पीछे बैठेंगे तो अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हैं। ट्राई जोन इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया है। उसके अलावा तमाम चीजें दी हुई हैं यहाँ पर टच करने की, ये ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल रियर के लिए, फ्रंट के लिए, उसके अलावा यहाँ पर टेम्परेचर वगैरह ये सब कुछ आप सेट कर सकते हो। लेकिन आप कहोगे ये तो सिर्फ एसी एसी का हो गया, अपना जो मीडिया प्लेयर है उसके लिए भी तो कुछ शॉर्टकट कीज चाहिए ना, या सिर्फ टच ही टच करोगे? ना ना, उसके लिए भी शॉर्टकट है यहाँ पर। यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो, इंटरचेंज करने के लिए। और यहाँ पर अब हो गया अपने किसके लिए, देखो मैप, सर्च, सीक, ट्रैक, ये सब आ गए इसके लिए, ऐसे ही सिस्टम।
<laughs> ठीक, आ जाओ यहाँ पर तो ये आपको मिल जा रही है। देखो सबसे पहले तो टाइप सी, और टाइप सी देखो दो तरह से काम कर सकता है। सबसे पहले तो आप केवल चार्ज कर सकते हो जो आपको इस मोड पे मिलेगा सिर्फ चार्जिंग के लिए। बाकी आपको कुछ भी इसमें लगाना है, फोन कनेक्ट करना है तो आप यहाँ से करो, तो अपना ये रीड भी करेगा जो भी चीज़ आप इसमें कनेक्ट करोगे। उसके अलावा ये डेडिकेटेड उसके लिए दिया हुआ है अपना चार्जिंग के लिए। और साथ में यहाँ देखो ये तीन बार दी हुई है भाई, ये तीन बार किसके लिए? ये यहाँ पर आप जब भी चार्ज करोगे वायरलेस चार्जिंग के थ्रू, बिल्कुल पैड दिया हुआ है पूरा बड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिखाएगा उसका लेवल चार्जिंग का, ये कहीं नहीं होता था ना, ये इसमें हो रहा है। बाकी उसके अलावा वो हो प्रीमियम फील, एक सौ अस्सी वाट का बारह वोल्ट का सॉकेट भी दिया हुआ है। और एक और स्पेस दिया है यहाँ पर, आप कुछ भी अदर सामान रखोगे, पर्स हुआ और सौ चीज़ें भी वो रख लोगे। यहाँ पर आ जाओगे तो आपको दो दो बॉटल होल्डर मिल रहा है। कप तो कितना ही बड़ा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन कप भी आ जाएगा इसमें। ये आपको ग्रिप्स दी हुई हैं। और आ जाओ यहाँ पर पूरा ये भी ग्लॉसी black है, साथ में ये शिफ्ट बाय वायर दिया हुआ है इस समय सिस्टम, पहले नहीं होता था, अब है। अब आपको पता भी नहीं चलेगा कब शिफ्टिंग हो रही है, बिल्कुल फीलिंग नहीं है। टॉर्क कन्वर्टर है, हालांकि एट स्पीड है, लेकिन फीलिंग बिल्कुल नहीं पता लगेगी कौन से गियर में चल रही है कौन से में नहीं। ये देखो यहाँ पार्क मोड बीच में हो गया, बाकी आप रिवर्स न्यूट्रल ड्राइव इस पे आप चेंज कर सकते हो। और कितना प्यारा सा लग रहा है ना ये, वाह जी वाह, मस्त है ना। बाकी उसके अलावा आ जाओगे यहाँ पर तो ड्राइव मोड, ड्राइव मोड इसमें अलग अलग दिए हुए हैं। उसके अलावा यहाँ पर ऑटो होल्ड है, क्योंकि अपना जैसे ट्रैफिक में होगी आप दबा के नहीं रखोगे पंजे को, होल्ड पे डाल देगा ये, ठीक है। जैसे ही आप रेस दोगे, एक्सेलरेट करोगे, तुरंत ये बढ़ जाएगी। बाकी पार्किंग ब्रेक इलेक्ट्रिक दी हुई है अपने, मैनुअल नहीं है यहाँ। बाकी यहाँ पर आ जाओगे अलग अलग कंट्रोल्स हैं। ये है फ्रंट के पार्किंग सेंसर को बंद करने के लिए। उसके अलावा ये हो गया अपना यहाँ पर वन टच करते ही पूरे के पूरे अपने कैमरे वैमरे आ गए, मस्त, ठीक है। और ये हो गया इधर का रियर का व्यू, और पूरा ओहो एक्सल व्यू ये हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हो गई, थ्री सिक्सटी कैमरा। बाकी उसके अलावा यहाँ पर यह है कंट्रोल किसके लिए, वेंटिलेशन, ठीक है। ये ड्राइवर साइड और ये को ड्राइवर साइड। ओके, रिपोर्ट पूरा का पूरा आगे का मैंने समझा ही दिया। बाकी उसके अलावा यहाँ पर आ जाओगे, ऑटो डिमिंग I R V M दिया, बिल्कुल बेजल के बिना, मस्त प्रीमियम सा। यहाँ पर देखें तो ये लाइट के साथ, अरे ए, हाँ यहाँ से मोड है, लाइट के साथ आपको मिरर दिया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पर देखते हैं तो ये भी लाइट के साथ आपको दिया हुआ है इस तरह से मिरर। और क्या चीज़ बची, और हाँ यहाँ पर आ जाओ तो ये आपको दी हुई है फ्रंट और रियर। आप देखते जनरली एक ही बटन मिलता है यहाँ पर हमें, किसका, sunroof का। अब इसमें दो sunroof दिखा रखे हैं क्योंकि इसमें दो ही sunroof हैं। आप देखो कितनी चौड़ी चौड़ी, <laughs> गजब। तो आप दोनों यहाँ पर मतलब ड्राइवर जो है वो कंट्रोल कर सकता है। उसके अलावा वन टच में ही एसओएस का और बाकी लाइट्स के लैंप्स के यहाँ पर दिए हुए हैं। किया कनेक्ट का वन टच में ही आप असिस्टेंस वगैरह आपको मिल जाएगा। ओके, रिपोर्ट हो गई। और, और लैंप, हाँ फिजिकली बटन है ये रहा, ठीक है। ओके रिपोर्ट। अब क्या बचा, हाँ अब ये बचा अपना ए, वाह जी वाह, धीरे धीरे से खुलने वाला आपको ग्लव बॉक्स दिया हुआ है और ऑब्वियसली कूल्ड है, उसके साथ साथ अपना लैंप भी इसमें आपको दिया हुआ है। बाकी म्यूजिक प्लेयर की बात करें तो अपना बोस वाला ही सिस्टम है जो हमेशा से किया देती आ रही है, ट्रस्टेड है इनका, और आवाज़ भी बहुत अच्छी होती है। और अगर स्पीकर्स की बात कर लोगे, स्पीकर्स कितने हैं, तो स्पीकर इसमें मिल जाते हैं आपको बारह, <laughs> सुनते ही अजीब सा लगता है भाई, लेकिन एक्चुअल में बारह है। ओवरऑल आउटपुट जो है वो सॉलिड है। ठीक, आगे की चीज़ें लगभग लगभग खत्म हो ही गई हैं। नहीं भाई, इतनी आराम से कहाँ कार्निवल है ये। इसको तो कर दिया, और क्या बचा? यहाँ से इसको जरा पीछे करके दिखा दें। वाह जी वाह। ठीक है, और यहाँ देख लो आप, ये इसको जैसे मैं खोलता हूँ तो ये देखो, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने के लिए ये बटन दिया हुआ है, हेडलैम्प के लेवल को ऊपर नीचे करने के लिए ये दिया है। बटन्स वगैरह प्लास्टिक की क्वालिटी बहुत ही ऊपर है। नीचे आ जाते हो तो पावर डोर ऑफ, यहाँ से आप करोगे तो वन टच में जैसे इलेक्ट्रिक वे में खुलता है ना, वो नहीं खुलेगा। ठीक है, वो भी आप ऑफ कर सकते हो कि कई बार होता है गलती से बटन दब गया या कोई भी किसी भी तरह से आपको ये बंद करना है फीचर, यहाँ कर सकते हो। ये पीछे ड्राइवर ही सब कुछ करेगा भाई। राजा साहब जो बैठ रहे हैं वो कुछ नहीं करना चाहते, तो यहाँ से ड्राइवर ही डिक्की खोल सकता है और यहीं से आप जाके इस तरह से वन टच में ही लेफ्ट और राइट के डोर भी खोल सकते हो, जैसा आपको चाबी में मिल रहा था। ठीक है, तो ये भी हो गया कंट्रोल। और उसके अलावा उसके अलावा तो भाई नीचे कितना ही बड़ा वेल मिल रहा है भाई, इतनी महँगी गाड़ी और भाई क्या स्लीपर में कर रहे हैं अपने review, लेकिन चलता है भाई सब। ठीक है, यहाँ पर हो गया डेड पैडल, मस्त है पूरा का पूरा सिस्टम बना हुआ है ना। चलो अब क्या करें, अब इसको एक बार कर लेते हैं यहाँ से। नहीं अभी बंद नहीं करता क्योंकि पीछे वाला जो है ना वो भी आपको दिखाना है, क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह। ए इसकी चाबी चाबी यहीं रखी है। चलो इसको करते हैं। अब देखो यहाँ से मैंने जैसे ही दबाया तो ये खुल गया पूरा स्लाइड होते हुए। पहले भी ये बहुत खास फीचर था और अभी भी खास फीचर है भाई, खास ही है और किसी गाड़ी में मिलता नहीं है इस तरह से। चलो भाई अब आ जाओ यहाँ। मैं राजा साहब क्यों कह रहा था जब से भाई, ये जो सीटें अगर आपको लग रही हैं बहुत ही कंफर्टेबल प्रीमियम है, तो ये उनका बाप है बिल्कुल। आप इसकी चौड़ाई देखो, आप इसका अंडर थाई सपोर्ट देखो, और उसके अलावा भी यहाँ पर आपको पैरों के लिए पूरा का पूरा एडजस्टमेंट मिल जाता है। मतलब पूरा इसको सोफा बना दो आप, सोफा मैं कह रहा हूँ बेड बना दो आप, और आराम से ये देखो आर्मरेस्ट इंडिविजुअल दोनों के दोनों तरफ। बाकी उसके अलावा हेडरेस्ट देखो कितना गजब का लग रहा है। और बैठे एक बार, चलो भाई बैठते हैं। यहाँ पर आपने हैंडल, इस पर रखा पैर, और एक हाँ वाह जी वाह, क्या बड़ी सीट है यार, बहुत बड़ी सीट है और मेरी अच्छी खासी चौड़ाई है, उसके बाद भी गजब। जो मैं बता रहा था तीसरा जोन वो यहाँ पर आपको दिया हुआ है। चलो भाई अब ऐसा करते हैं, इसको बंद ही करते हैं। बंद करने के लिए देखो, चाहे यहाँ से बटन दबा दो बंद हो जाएगा, चाहे लीवर खींच लो, लेकिन अपने बटन ही दबाएंगे। लो बीप बीप करके बता देता है कि डोर जो है वो बंद हो रहा है, है ना। ये हो गया। अब प्राइवेसी चाहिए तो इस तरह से ये भी आप लगा सकते हो ना, सेट है। उसके अलावा क्या क्या दिखाएं, ये ये तो बता ही दिया आपको। जो तीसरा जोन है रियर के लिए वो यहाँ से सेट हो जाएगा पूरा का पूरा, टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हो। बाकी छत में ही आपको वेंट मिल जा रहे हैं इस तरह से। और ये रियर के लिए अगर मुझे यहाँ बैठे बैठे ड्राइवर से बोलना नहीं है तो मैं इस तरह से ये वाली sunroof भी खोल सकता हूँ। देखो है ना सही।
और और जाती है? हाँ जाती है भाई। क्या बात है, चीज़ अलग है। ठीक है, बाकी उसके अलावा लैंप लैंप यहाँ पर आपको दिए हुए हैं पीछे रीडिंग के लिए। और इसको कर देते हैं एक बार बंद। और और क्या करें? और हाँ यहाँ पर भी आर्म रेस्ट है, ये रहा। ठीक है, बीच में आप देखो, इसको मैं दबाऊँगा अगर, ये होल्ड करके रखूँगा तो ये पीछे की तरफ़ लेटने लगी सीट। ठीक है, और इसको जैसे मैं करूँगा, ये ये जाने लगी पीछे। वाह भाई वाह, और पैर उठने लगे हैं भाई यहाँ से। अरे भाई, ये तो ऐसा ऐसा करके स्कूप सा बन गया। वाह भाई, ये सिस्टम बन गया है यहाँ का। ठीक है, तो ये हो गया। और उसके अलावा ये बटन यहाँ हो गया, ये बटन, अच्छा ओके, ये बाकी ऊपर को उठा देगा, ये पूरा लिटा देगा, ये है इन दोनों बटन्स का मतलब। बाकी इसके अलावा भी दे, देखो ये रहे, ये रहे बटन्स। ठीक है, ये वन टच में है, बाकी इनको आप अपने हिसाब से ये देखो है मस्त। ओहो क्या बात है भाई, कितने ही एडजस्टमेंट है ये देखो, है ना, अपने हिसाब से वन बाय वन एडजस्ट कर सकते हो यहाँ से। बटन्स जो हैं बहुत ही प्रीमियम फील करा रहे हैं, जो उनका फीडबैक है ना, देखो बिल्कुल ऐसा नहीं है रफ है या फिर ऐसे हिल रहे हैं, कुछ नहीं। ठीक है, अब आ जाओ यहाँ पर, तो आपको पीछे के लिए यहाँ पर भी मिल जाता है कप होल्डर। और हाँ, आर्मरेस्ट तो दिखाने भूल गया था मैं, ए, ये ये आपको मिल जाता है यहाँ पर आर्मरेस्ट इतने बड़े स्पेस के साथ, पूरा का पूरा interior के अकॉर्डिंग सॉफ्ट टच, ये भी पूरा ग्लॉसी black, बारह वोल्ट का सॉकेट भी दिया हुआ है। और बाकी नीचे आपको फोन वोन रखने की जगह, पूरा फ्लैट फ्लोर है, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पर आपको कुछ भी सामान छुटपुट रखने के लिए दिख जाती है मैश। और, और क्या चीज़ बची, और भी तो है हाँ, जो जैसे आगे एम्बिएंट लाइटिंग थी वैसे ही आपको यहाँ पर पीछे एम्बिएंट लाइटिंग मिल जा रही है। कंट्रोल्स ये देखो, ये किस चीज़ के, ये तो हो गया पावर विंडो का, ठीक है, ये वन टच में। बाकी इसके अलावा ये हो गया अपने वेंटिलेशन और उसके साथ साथ हीटिंग के लिए। ओके रिपोर्ट। और क्या बचा अब, और, और हाँ एक और चीज़ है, यहाँ पर भी दिए हुए हैं लीवर। इस लीवर से आप इसको आगे पीछे तो कर ही सकते हो, है ना, पूरी की पूरी रेल के थ्रू। बाकी उसके अलावा आप इसको अंदर बाहर भी कर सकते हो। देखो आपको अंदर की तरफ रखो, अगर यहाँ से कोई पीछे नहीं जा रहा, नहीं तो आप इसको साइड कर सकते हो बिल्कुल, अगर पीछे जाने के लिए जगह ज़्यादा बनानी है। चलो एक बार इसको खोलते हैं, ये देखो हो गई ये लॉक। और हाँ अब क्या है, ये बाहर की तरफ आ जाएगी ना तो बीच में गैलरी बहुत बड़ी हो जाती है, किसी को पीछे जाना है, यही रास्ता है ना, इसी वजह से, है ना। बाकी जब सब चढ़ चढ़ा जाए तो अपना इसे अंदर की तरफ कर लो, कोई दिक्कत ही नहीं है। देखो ये, ये है सही। बाकी चलो इसको करते हैं बंद।
और हाँ नहीं नहीं नहीं, अभी बंद नहीं। हाँ दोबारा खुल गया, देखो। हैंग नहीं होती भाई कमांड बिल्कुल। यहाँ देखो आप, ये क्या दिख रहा है आपको? स्पेयर टायर। तो स्पेयर टायर के लिए आपको पीछे लटका हुआ व्हील नहीं है, स्पेयर टायर इसका यहाँ बीच में है। आप यहाँ से इसे ओपन करोगे, है ना, और वही घुमाने वाला सिस्टम जैसे जनरली आज गाड़ियों में दिखता है कि बैली पे लटका हुआ होता है टायर, है ना, और इसका टायर यहीं से नीचे आ जाएगा और यही ऊपर लग जाएगा। तो इस तरह से मतलब बीचों बीच है इसका टायर। ओके रिपोर्ट। चलो अब इसे कर देते हैं बंद। अंदर स्पेस इतना हो गया, अब आ जाते हैं लास्ट रो पे। भाई पहले तो इस लंबाई के साथ आपको चार रो मिलती थी, अब तो फिर भी तीन ही रो हैं, कोई टेंशन ही नहीं है। आप बूट स्पेस देखो यार, क्या बात है, अलग लेवल है। अब आप कहोगे इतने खड्डे का करना क्या है भाई, सारे लोग होंगे अगर तो कितना ही सामान होता है उनका। एक्चुअल में इसी में आता है जब लंबी ट्रिप पे जाते हैं, टोटल सात लोग अगर बैठेंगे, चार और साथ में तीन, और तीन आते हैं पीछे क्योंकि प्रॉपर सीट है बिल्कुल, जैसा आपको स्पेस चाहिए होता है बिल्कुल वैसा, क्योंकि देखो तीनों के लिए इंडिविजुअल हेडरेस्ट दिए हुए हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर भी आपको लास्ट रो में भी मिल जाते हैं इंडिपेंडेंटली अपने टाइप सी पोर्ट, इधर भी इधर भी, और देखो इनके लिए भी ये अलग से स्पीकर्स मिल रहे हैं, इसीलिए तो बारह स्पीकर पहुंचे हैं। बाकी यहाँ पर भी आपको लैंप और एसी वेंट मिल जाते हैं, अच्छी चीज़ है। और यहाँ पर भी लैंप है, ये बूट के लिए, यहाँ पर भी तो आपको रोशनी चाहिए। साथ में देखो यहाँ पर भी स्पेस है, ये स्पेस है, कितना ही स्पेस है। बाकी ऑक्सिलरी आपको यहाँ पर भी बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। अब सीट को आप कहोगे हमें नहीं चाहिए, यहाँ पर नहीं खड़ी करनी। अभी तो देखो फिलहाल ये मैंने इसको यहाँ से ऐसा खींचा, ये सीट अपनी ए, ये लॉक हो गई, ठीक है। लेकिन अगर आपको नहीं चाहिए तो आप देखो, आप इसको ये, ये यहाँ पर लाए और ये लो जी, क्या बात है, पूरा फ्लैट। इसको भी करना है तो ये, ये लो जी, क्या बात है, कितना इजी है, पूरा का पूरा फ्लैट हो गया। इसमें क्या ही क्या रख सकते हो आप, है ना ज़बरदस्त। और वहीं आपको बिठाना है किसी को तो आपको कुछ नहीं करना, ए ये यहाँ हुआ और बाकी इसको यहाँ से ऐसे कर लिया, ये हाँ लॉक हो गया। ये है सिंपल सा फंडा, ऐसे ही। चलो इसको कर देते हैं अब हम एक तरफ। अब क्या करें, अब हाँ इसको यहाँ से टच करके अपना बंद कर लेते हैं। वाह जी वाह, दो बार ब्लिंक भी कर देगी। और देखो आगे तो पानी गिरता ही गिरता है कंडेंसेशन का, पीछे भी है ना, क्योंकि अलग अलग दो दो यूनिट लगी हुई हैं। क्या बात है, लॉस बिल्कुल नहीं होना चाहिए कंफर्ट में, क्योंकि जब सिंगल यूनिट रहती है तो पीछे ब्लोअर काम करता है केवल, लेकिन यहाँ पर अलग यूनिट है, पूरी एफिशिएंसी के साथ आपको मिलेगी कूलिंग। अब क्या करें, इसको एक बार बंद करके engine खोलते हैं अब। हाँ अच्छा बता भी दिया, जैसे ही मैंने वो दबाया ना बंद करने का कि रियर सीट देख लो कुछ रह तो नहीं गया सामान वामान। चलो अब देखो इसकी खासियत, इसको जैसे ही मैंने खोला, ओए होए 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 होए, क्या बात है, हाइड्रोलिक स्ट्रट आ चुके हैं, ऐसे करके खड़े नहीं होना, डंडी वंडी नहीं लगानी इसमें, ठीक है। और बाकी यहाँ की बात करें तो ये आपको मिल जाता है टर्बो स्मार्ट स्ट्रीम डी लिखा है भाई, डीजल engine है, क्या ही कहना, बाईस सौ सीसी है, पावर हो चुकी है लगभग लगभग 188 बीएचपी की, ऑलमोस्ट 190 बीएचपी कह दो, ठीक है। और वहीं टॉर्क की बात करें वो मिल रहा है आपको लगभग लगभग साढ़े चार सौ एन एम का, मतलब four forty four, four forty के आसपास है, ठीक है, जो कि बहुत है। अगर आपको साइज़ बड़ा लग रहा है, वेट ज़्यादा लग रहा है, तो भाई पावर भी यहाँ दी हुई है। और एवरेज की बात करो तो कंपनी ने खुल के बोला है 14.85, छुपाए नहीं है नंबर्स, सीधा बोला 14.85 है। और वहीं उसके साथ साथ अगर लॉन्ग ड्राइव की बात कर लोगे तो आपको बहत्तर लीटर का टैंक दिया ही है, इसीलिए कोई टेंशन ना हो। बाकी उसके अलावा A B S E B D unit वहाँ पर पीछे दी हुई है, पूरा का पूरा सेटअप ये है, बहुत साइलेंट हो चुका है। engine में तो काम किया ही है साइलेंट करने का, उसके साथ साथ जो कैबिन है उसको बहुत वेल इंसुलेटेड कर दिया है, जिसकी वजह से कोई भी अंदर आवाज़ नहीं आ रही इसकी। बाकी आराम से इसको कर दें यहाँ से पुश, वाह जी वाह, हो गया बंद। क्या बात है, चीज़ लग रही है यार। एक बार जब इसके आगे आके देखोगे ना, मतलब इस तरह की चीज़ है नहीं कोई। आप कहोगे कि हाँ भाई वेलफायर है हमारे पास, है ना, लेकिन आप वो देखो उसका बजट बहुत ही ऊपर चला जाता है। ये मत कहना कि भाई कोई पिछहत्तर लाख खर्च कर सकता है तो वो सवा करोड़ भी कर सकता है, बहुत फर्क, पचास लाख रुपए का फर्क हो गया। और एक्चुअल में यही मज़ा वो भी देती है, ऐसा नहीं है इसमें कोई कमी रह जाती है। बहुत प्रीमियम है बाहर से देखने में भी और उसके साथ साथ अंदर फील करने में भी, बैठने में भी। कई लोग हैं वेलफायर की जो एक बिल्कुल टॉल बाय डिज़ाइन है ना, बॉक्सी शेप है, उसको नहीं पसंद करते, लेकिन ये उनमें से नहीं है। इसको बाहर से भी पसंद करते हैं लोग। जो इसको नहीं जानता वो वाकई में पूछता है कौन सी गाड़ी है, और एक्चुअल में जो अंदर बैठता है वो फील करता है कि हाँ मैं पैसे खर्च कर रहा हूँ। थोड़ा सा ये इस पर एक डंडा बढ़ गया यार कि टैक्सेस वगैरह एक्स्ट्रा लग गए, क्योंकि इम्पोर्ट हो रही है पूरी की पूरी गाड़ी। ये यहाँ बनती जैसे पहले बनती थी तो दस पंद्रह लाख रुपए कम ही हो जाते हैं ना, अच्छा खासा डिफरेंस आ जाता और ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होती। लेकिन आज भी जिन्हें पसंद आ रही है, जो एस्टिमेट लगा रहे थे पचास लाख की होगी, वो आज भी इसे लगभग लगभग पिछहत्तर लाख रुपए में खरीद रहे हैं। Tier two tier three cities में भी जैसे हमारी है भाई क्लासिक किया, यहाँ पर भी खरीदी जा रही है। बाकी आके चेकआउट करो, मस्त है गाड़ी। ओवरऑल गाड़ी कैसी लगी, video कैसा लगा बताना ज़रूर। All new Kia Carnival 2024 limousine plus गाड़ी अच्छी लगी हो, video अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, video को शेयर करना, अपने दोस्तों का सब्सक्राइब कर लेना sanscari sumit चैनल को। जय हिंद।